हनी फार्मिंग बिजनस कैसे शिरू करें? अगर आप किसी नए बिजनस की तलाश में हैं, जहां शुरुबाती दौर में कम लागत हो और बंपर कमाई हो, तो हम आपको एक ऐसा बिजनस बता रहे हैं, जिसकी देश विदेश में टिमांड बहुत ज्यादा है. अगर आप इस बिजनस में हाथ आजमाते हैं, तो आपकी हर महीने मोटी कमाई होगी. यहां तक कि आप नौकरी से भी अधिक कमाई कर सकते हैं. इस बिजनस को शुरू करने के लिए केंद्र सरकार भी आर्थिक रूप से बड़ी सहायता कर रही है. हम आपको इस वीडियो में मधुमक्ही पालन के बिजनस के बारे में बताएंगे. दवाईयों से लेकर खाने के प्रोड़ाट्ट तक में कई जगे शहर यानी हनी का अस्तमाल होता है. मधुमक्ही पालन, क्रेशी और बागवानी उत्पादन बढ़ाने की भी शमता रखता है ये. इस बिजनस को मधुमक्ही पालन या मौन पालन कहते हैं. कई राजों के किसान ट्रडिशनल खेती छोड़कर मधुमक्ही पालन में उतर गए हैं. इससे उन्हें मोटी कमाई तो हो ही रही है. सरकार भी कई तरह की मदद करती है. मधुमक्ही पालन और हनी प्रोसेसिंग यूनिट लगाकर प्रोसेसिंग प्लांट की मदद से मधुमक्ही पालन के बाजार में काम्याभी हासल की जा सकती है. मधुमक्खी पालन से सिर्फ शहर्द या मों भी नहीं मिलता बल्कि इस से और भी कई चीज़ें मिलती हैं इनसे बीज वैक्स, रॉयल जेली, प्रॉपलिस या मधुमक्खी गोंद, मधुमक्खी पराग जैसे प्रोड़क्स मिलते हैं इन सभी प्रोड़क की मार्किट में काफी डिमांड है सरकार करेगी मदद इस बिजनस को स्टार्ट करने में क्रिशी और कल्यार मंत्राले ने फसल उत्पादक्ता में सुधार के लिए मधुमक्खी पालन का विकास इस नाम से एक केंद्री योजना की शिर्वात की है इस बिजनस को शुरू करने के लिए सरकार असी से पच्चासी परसंट की सबस्री मुहया कराती है कैसे करें कमाई अगर आप चाहें तो दस बॉक्स लेकर भी मधुमक्खी पालन कर सकते हैं अगर 40 किलोग्राम प्रति बॉक्स शहद मिले तो कुल शहद 400 किलो मिलेगी साड़े 300 रुपे प्रति किलो के हिसाब से 400 किलो बेचने पर लगभग 1,440,000 की कमाई होगी अगर प्रति बॉक्स खर्च 3,500 रुपे आता है तो कुल खर्च लगभग 35,000 रुपे होगा और प्रॉफिट लगभग 1,5,000 रुपे होगा ये बिजनस हर साल मधुमक्यों की संख्या के बढ़ने के साथ 3 गुना अधिक बढ़ जाता है यानि 10 बॉक्स से शिरू किया क्या बिजनस एक साल में 25 से 30 बॉक्स हो सकता है अगर आप बड़े इस्तर पर मधुमक्यों की पालन करना चाहते हैं तो 100 बॉक्स से लेकर ये काम शुरू कर सकते हैं अगर 40 किलो प्रती बॉक्स शेहद मिले तो कुल शेहद लगभग 4,000 किलोग्राम होगा साड़े 300 रुपे प्रती किलोग्राम के हिसाब से 400 किलो शेहद बेचने पर लगभग 14,000,000,000,000 रुपे मिलेगे प्रती बॉक्स खर्च तक करीबन 3,500,000 रुपे आता है तो कुल खर्च लगभग 3,4,000,000 होगा रिटेल और अनिखर्च करीबन 1,75,000,000 रुपे होगा तो हनी फार्मिंग के इस बिस्निस को करके आप अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हैं तो आज ही शुरू करें अपना खुद का बिस्निस अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करें और ऐसे और पस्निस आडियास के लिए हमें कमेंट करके जरूर बता